आपको क्या लगता है कि क्यूं हेमा मालिनी और इशा देओल एक जैसी दिखती है या क्यूं शर्मिला टेगोर और सैफ अलिखान की शकलों में एक जैसी छलक है आप सोच रहे होंगे कि क्या बेतु का सवाल है ये इसका जवाब तो हर कोई जानता है कि इन सभी का आपस में ख्रिष्टा है चाहे वो मा बेटी का हो, मा बेटे का या फिर बाब बेटे का जी हाँ बिल्कुल ठीक सोच रहे हैं ये तो सब जानते हैं कि बच्चों में हमेशा अपनी मा या अपने पिता जैसी शाररिक विशिष्टाई अलक्षन होते हैं जैसे आखों का रंग, बालों का रंग, नाग की बनावट या फिर शरीर की बनावट और रंग बगएर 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 इतना ही नहीं कभी कभी तो बच्चे अपने दादा दादी या नाना नानी जैसे भी दिखते हैं 1928 में प्रिटिश बैक्टिरियोलॉजिस्ट फ्रेडरिक ग्रिफिट्थ, स्ट्रेटो कोकस न्यूमोनियाई नामक बैक्टीरिया को फैलने से रोकने के लिए एक टीका यानी वैक्सिन बनाना चाहते थे स्ट्रेटो कोकस न्यूमोनिया एक ऐसा सुक्षम जीव है जिसके कारण न्यूमोनिया नामक रोग फैलता है अगर न्यूमोनिया मनुश्य के शरीर में संचारित हो जाए तो इससे हमारे फेफणों के हवा लेने वाले सुक्षम रास्ते में सूजन आ जाती है जिससे सांस लेने में परिशानी होती है और अगर ये रोग ज्यादा बढ़ जाए तो हमारी मृत्यू भी हो सकती है इसलिए न्यूमोनिया को फैलने से रोकने के लिए ग्रिफित ने चूहे में न्यूमोनिया की बीमारी पैदा करने वाले बैक्टीरिया के दो स्ट्रेंस यानि जिवानों की दो किसमों के साथ अपना प्रियोग शुरू किया Griffith ने बैक्टिरिया के दो स्ट्रेंज यानि जिवानों की दो किसमों का प्रयोग किया पहला स्मूथ यानि S-स्ट्रेंज जिसके चारों और पॉली सेकराइड की कोटिंग होती है और दूसरा रफ यानि R-स्ट्रेंज जिस पर कोई कोटिंग नहीं होती अगर इन्हें माइक्रोस्कोप से देखा जाए तो स्मूथ स्ट्रेंज चिकना दिखता है और रफ स्ट्रेंज खुर्दरा S-स्ट्रेंज विरुलेंट यानि रोग फैलाने वाले होते हैं और R-स्ट्रेंज नॉन विरुलेंट यानि ये रोग नहीं फैलाते ग्रफित ने S-स्ट्रेंज वाले बैक्टीरिया का इंजेक्शन एक चूहे को लगाया तो चूहा मर गया फिर उन्होंने R-स्ट्रेंज वाले बैक्टीरिया का इंजेक्शन दूसरे चूहे को लगाया तो चूहा बिमार तो हुआ मगर जिन्दा रहा क्या आप जानते हैं ऐसा क्यूं हुआ? क्यूंकि स्मूथ स्ट्रेन यानि चिकनी किस्म के जिवानों के चारो और पॉली सेकराइड की परत थी इसलिए ग्रिफित को लगा कि शायद पॉली सेकराइड कोट के कारण ही ऐस स्ट्रेन विरुलेंट है लेकिन उन्हें इस पर पूरा यकीन नहीं था अगर ग्रिफित यहीं पर अपना प्रयोग रोक देते तो वो ये निशकर्स निकाल सकते थे कि पॉली सेकराइड कोट ही ट्रांस्फोरमेशन यानि की रूपांतरन का कारण है मगर उन्होंने अपने प्रयोग को जारी रखा जैसा कि ग्रिफित जानते थे कि पॉली सेकराइड्स पर गर्मी का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है मगर बैक्टीरिया गर्मी से मर जाते हैं इसी बात को ध्यान में रखते हुए उन्होंने एस स्ट्रेंड बैक्टीरिया को मारने के लिए उन्हें गर्म किया और फिर चूहे को उसका इंजेक्शन लगाया पता है क्या हुआ? जी हाँ, चूहा बिमार तो हुआ, मगर जिन्दा रहा क्यूंकि मरे हुए इस स्ट्रेंड पर पॉली सेक्राइड की कोटिंग वैसी की वैसी थी मगर गर्मी के कारण रोग फैलाने वाले बैक्टीरिया मर चुके थे इसलिए ग्रिफित इस निश्कर्स पर पहुँचे कि पॉली सेक्राइड कोट ट्रांस्वर्मेशन का कारण नहीं है तो आपने देखा कि ना तो चूहा मरे हुए एस स्ट्रेंड बैक्टीरिया वाले इंजेक्शन से मरा और नहीं जिन्दा आर स्ट्रेंड बैक्टीरिया वाले इंजेक्शन से इसी बात को ध्यान में रखते हुए ग्रिफित ने गर्म करके मरे हुए एस स्ट्रेंड बैक्टीरिया और जिन्दा आर स्ट्रेंड बैक्टीरिया को मिला कर चूहे को इंजेक्शन लगाया आपको क्या लगता है? क्या हुआ? चुहा जिन्दा रहा या मर गया? आपको लग रहा होगा कि चुहा जिन्दा रहा, मगर नहीं, चुहा मर गया. है न चौका देने वाली बात? इससे भी ज्यादा हैरानी की बात ये है कि ग्रफिक ने मरे हुए चुहे के खून के नमूने में जिन्दा S-Strain बैक्टीरिया को पाया इसका मतलब ये हुआ कि मरे हुए S-Strain की संक्रमन की शमता जरूर किसी तरह से R-Strain बैक्टीरिया को मिली होगी क्यूंकि गर्मी से प्रोटीन खत्म हो जाता है इसलिए क्रोमोजोम्स में इस्थित प्रोटीन ट्रांस्वोमेशन का कारण नहीं हो सकता यानि प्रोटीन भी आनुवांशिक लक्षणों को आगे नहीं बढ़ा सकता इसलिए हो सकता है कि DNA ही वो तत्व है जो अनुवांशिक लक्षणों को आगे बढ़ाता है Griffith ने सोचा कि मरे हुए विरोलेंट बैक्टीरिया के किसी तत्व ने ही नॉन विरोलेंट बैक्टीरिया को विरोलेंट बना दिया ये उसे विरासत में मिली थी इस अनुवांशिक लक्षण को आगे बढ़ाने को ग्रिफित ने ट्रांस्फॉर्मेशन यानि की रूपांतरन का नाम दिया और उस अंजान तत्व को ट्रांस्फॉर्मिंग प्रिंसिपल का नाम दिया गया ग्रिफित द्वारा किये गए इस परियोग के आधार पर कई नई खोजें सामने आपाईं